हेलो फ्रेंड्स, मैं उस रोज़ मेरे किचन में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अब से आपको कभी भी पार्लर नहीं जाना पड़ेगा। आप अपने घर में ही अपनी स्किन की गंदगी को साफ़ कर सकते हैं, अपनी स्किन पे अच्छे से फेशियल कर सकते हैं, वो भी अपने घर की ही चीज़ों से। वो भी बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं हमारे घर के अंदर जो हमें नहीं पता होता है और हमारी उम्र के हिसाब से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। स्किन में बिल्कुल भी ग्लो नहीं होता है आपका। जो आप चाइनीज़ लोगों में जो इतना ग्लो होता है ना, वो ही आपकी स्किन में ग्लो आएगा। एक बार ये रेमेडी ज़रूर अपनी स्किन के ऊपर लगाइए। तो यहाँ पे मैंने लिया है आलू। और फ्रेंड्स, वीडियो पूरा एंड तक देखना। चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो आलू लिया था, आलू का जो ऊपर का छिलका है वो हमें निकालना है। और आलू हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फेशियल का काम करता है। किसी भी प्रकार के आपकी स्किन के ऊपर दाग धब्बे होंगे पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आलू का छिलका इस तरीके से निकाल लिया है, देख सकते हैं, क्योंकि हम सभी के घरों में आलू होता है। तो आलू को हमें क्या करना है, आलू को हमें कद्दूकस करना है इस तरीके से। तो आलू को इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेते हैं। जो बारीक वाली कद्दूकस करने की होती है उससे हमें आलू को कद्दूकस करना है। जो आलू का रस है वो हमें निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, जो भी आलू का रस है वो हमें निकालना है। तो यहाँ पे मैंने बड़ी वाली कटोरी ली है, इसमें हम डाल देते हैं आलू को। तो इस तरीके से मैंने आलू का रस को डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, इसको देख सकते हैं, इस तरीके से हमें आलू का रस को, इतना आलू का रस निकालना है। और इसमें हमें डालना है नींबू, क्योंकि नींबू से जो भी हमारी स्किन की गंदगी होती है वो साफ़ होती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से मैंने आलू में नींबू का रस डाल दिया है। अगर आपकी स्किन पे नींबू नहीं सूट करता है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे आपकी जो भी स्किन की जो भी दाग धब्बे होते हैं, गंदगी होती है, साफ़ हो जाता है। यहाँ पे मैंने लिया है आटा। आटा मैंने बहुत कम मात्रा में लिया है। अगर मैं इसको सिर्फ चेहरे पे लगाने के लिए पेस्ट बना रही हूँ तो दोस्तों अगर आप ज़्यादा लगाना चाहते हैं हाथ पैरों पे तो इसका पेस्ट थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो और इसमें ले लेते हैं हम टमाटर। टमाटर के जो रस से जो टमाटर लेना है बिल्कुल रेड कलर का लेना है, जो देसी वाला टमाटर होता है। और फ्रेंड्स, उसका हमें रस ही लेना है। टमाटर के रस से हमारे जो भी स्किन के ऊपर छाइयाँ हो जाती हैं, दाग धब्बे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई रहती है, ग्लो नहीं कर पाती है, तो इससे आपको एक बार में ही अपनी पूरी स्किन की समस्या ख़त्म हो जाती है।
यहाँ पे मैंने कुछ दही की बूंदें ली हैं, दही लिया है, क्योंकि दही से हमारी स्किन की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैंने बैटर बनाया था सभी को अच्छे से मैंने मिक्स भी कर लिया है। तो अच्छी तरीके से जैसे क्रीम लगाते ना, उस तरीके से क्रीम की फॉर्म में कर लिया है मैंने बैटर को, और इस तरीके से हमें लगाना है इसको। तो इसी प्रकार से हमें अच्छे से बैटर को लगाना है। तो यहाँ पे मैंने पूरे बैटर को लगा लिया है, दोनों हाथों पे लगाया है, देख सकते हैं। 10 मिनट के लिए अच्छी तरीके से मसाज देनी है ताकि जो भी हाथ पैरों की, जो चेहरे की गंदगी है पूरी तरीके से निकल जाए और बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे हाथ पैर अच्छे से क्लीन हो जाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से दोनों हाथों पे देख सकते हैं मैंने हाथों पे दोनों पे लगा लिया है। तो इस तरीके से मैं हाथों पे अच्छी तरीके से मसाज कर रही हूँ। तो 10 मिनट का वक्त हो चुका है। अब हम हाथों को थोड़ा धो के देख लेते हैं कितने क्लीन होते हैं हाथ हमारे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हाथों पे गंदगी जमी हुई थी, मेल जमा हुआ था, पूरी तरीके से ख़त्म दिख रहा है, निकल चुका है। जो भी हाथ पैरों पे मैंने 10 मिनट के लिए रखा है देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने धो लिया है, हाथ हमारे एकदम क्लीन हो चुके हैं, देख सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, बहुत ही ज़्यादा नरम हो जाएगी और बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाएगी। आपकी स्किन के ऊपर किसी भी प्रकार के दाग धब्बे नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये रेमेडी अपने दोस्तों के पास में भी शेयर कर सकते हैं, इसका बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आता है। एक से दो बार लगाएंगे तो अपनी स्किन में जो चमत्कार आप देखेंगे, जो करिश्मा देखेंगे, चमक इतनी और कोई भी दाग धब्बे नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thank you, फिर मिलते हैं।